अस्सलाम वालेकुम, welcome to Bizheave Consulting Excel series. आज का जो हमारा मेन टॉपिक है वो है जी एक्सेल बेसिक्स Entering data. जो लोग डाटा एंट्री जॉब के लिए अपनी स्किल्स को इंक्रीज़ करवाना चाहते हैं एक्सेल में, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें टोटल आठ पॉइंट्स पे हम बात करेंगे और सबसे पहला पॉइंट है Moving the Cell Pointer. तो आइए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर। हम इस चीज़ के बारे में पहले सीख चुके हैं कि हमारा जो भी Active Cell होता है, जिसमें हमारा सेल कर्सर होता है, उसका जो एड्रेस है, सेल रेफरेंस, वो नेम बॉक्स में यहाँ पे मेंशन हो रहा होता है। जैसे करंट मेरा Active Cell बी टू है तो यहाँ पे वो बी टू यानी बी का कॉलम है और जो टू है वो रो नंबर है। तो बी टू मेरा Active Cell जो है उसका सेल रेफरेंस यहाँ पे मेंशन होता है। इस पॉइंट में हमने जिन चीज़ों पर बात करनी है वो ये है कि हमारा जो सेल कर्सर है उसको हम किस तरह से विद इन शीट मूव कर सकते हैं और अपने डाटा को व्यू करने के लिए हमने डिफरेंट मेथड्स को यूज़ करते हुए विद इन शीट किस तरह से मूव करना है। चाहे वो हॉरिजॉन्टल व्यू करना है आपने या उसको वर्टिकली आपने मूव करना है शीट को, हम तमाम मेथड्स को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहला और सबसे बेसिक जो मेथड है वो है हमारे पास Arrow Keys का। Arrow Keys आपके पास कीबोर्ड में अवेलेबल होती हैं, जिसमें left, right, up and down arrow keys, चार Arrow Keys आपके पास अवेलेबल होती हैं। मैं उनको यूज़ करता हूं तो आप देखते हैं कि मेरा जो सेल कर्सर है वो विद इन शीट मूव कर रहा है Cells के अंदर। तो ये बिल्कुल एक सिंपल मेथड, सिंपल और बेसिक मेथड है कि आप एक एक सेल के अंदर मूव करते हैं, करना चाहते हैं तो आप नॉर्मली Arrow Keys को यूज़ कर रहे होते हैं। इसके अलावा आपके पास टैब की की होती है, अगर मैं वो प्रेस करता हूं तो आप देखते हैं कि राइट साइड की तरफ जो है वो मेरा सेल कर्सर मूव कर रहा है राइट डायरेक्शन में, और अगर मैं इसी टैब की को शिफ्ट के साथ जो है वो यूज़ करता हूं तो फिर इसकी डायरेक्शन अपोजिट हो जाती है, यानी कि ये लेफ्ट साइड पे, लेफ्ट साइड पे जो है वो मूव कर रहा है मेरा सेल कर्सर। आप देख रहे हैं मेरे पास इस एक्सेल शीट के अंदर कुछ डाटा मैंने एंटर किया हुआ है। मैं उस डाटे के सबसे स्टार्ट वाला जो सेल है बी टू, उसके ऊपर क्लिक करता हूँ। अपनी मेरा Active Cell अब बी टू है, जो उसके डाटा में सबसे पहला सेल है, जहाँ से डाटा रेंज मेरी स्टार्ट हो रही है। पहले हमने सिंपल Arrow Keys यूज़ की थी, अब मैं उन्हीं Arrow Keys को कंट्रोल की के साथ यूज़ करूंगा तो उसका इम्पैक्ट देखते हैं क्या पड़ता है इसके ऊपर। तो यहाँ पे सबसे पहले जो एक बात नोट करने वाली है वो ये है कि ये डाटा रेंज बी टू से स्टार्ट हो रही है और उसके बाद इसका जो एज बनता है वो है बी एट। यहाँ आके डाटे का जो फ्लो है वो कट होता है, उसके बाद फिर ये डाटा जो है वो बी टेन से स्टार्ट होता है और उसके बाद फिर कट होता है बी ट्वेल्व पे, फिर ये स्टार्ट होता है बी फोर्टीन पे और फिर कट होता है आके बी फिफ्टीन पे। लेकिन अगर हम जी कॉलम की बात करें तो उसमें डाटे का जो फ्लो है वो जी टू से स्टार्ट होता है और डायरेक्ट जो है वो उसका एज जो बनता है नेक्स्ट वो बनता है जी फिफ्टीन। अब हम जी कॉलम में भी देखेंगे कि कंट्रोल प्लस Arrow Keys के साथ जो है वो सेल कर्सर की मूवमेंट्स क्या होती हैं, और बाकी जो कॉलम्स हैं जिसमें एक जैसा फ्लो है डाटे का उसमें भी हम देखेंगे कि जो दरमियान में कट्स आ रहे हैं फ्लो में उसमें जो बिहेवियर है इसका कंट्रोल प्लस Arrow Keys का वो क्या होता है। तो मैं यहाँ पे कंट्रोल की प्रेस करता हूँ और डाउन एरो की जैसे ही मैं प्रेस करूँगा आप देखेंगे जहाँ पे आके नेक्स्ट डाटे का कट आ रहा है, जो नेक्स्ट एज मिलेगा उसको वो डायरेक्ट हमारा कर्सर वहाँ पर मूव कर जाएगा। जो हमारा Cell Pointer है वो डायरेक्ट हमारा जाके वहां पर नेक्स्ट एज के ऊपर जाके जंप कर जाएगा, जबकि विदाउट कंट्रोल की ये सेल बाय सेल जो है वो मूव कर रहा होता है। अब अगेन मैं कंट्रोल की प्रेस करके मैं डाउन एरो की प्रेस करूंगा तो नेक्स्ट जो डाटे का फ्लो स्टार्ट हो रहा है, जो पहला सेल दोबारा उसको मिलेगा वो वहां पे डायरेक्ट जंप कर जाएगा। फिर मैं control down arrow key press कर रहा हूँ तो वो नेक्स्ट एज में चला जाएगा। फिर जहाँ से नई डाटा रेंज स्टार्ट हो रही है control down arrow key press करूंगा, फिर वो बी फोर्टीन में आ गया, फिर करूंगा तो लास्ट सेल में आ जाएगा। इसी तरह कंट्रोल अप एरो की के साथ भी यही मूवमेंट जो है वो मुझे देखने को मिलेगी। लेकिन इसके बरक्स अगर मैं कॉलम जी में आता हूँ, जी में मैं कैसे आया हूँ कि मैंने कंट्रोल लेफ्ट राइट का यूज़ करूंगा तो देखें कैसे जंप कर रहा है Cell Pointer मेरा। मैं कॉलम जी में आता हूँ, अब मैं control plus down arrow key जैसे ही प्रेस करूंगा तो वो डायरेक्ट सबसे लास्ट सेल में चला जाएगा, क्योंकि डाटे के अंदर कहीं पे भी जो है वो फ्लो में कहीं एज नहीं मिला उसको, तो वो last first and last edge जो हमारा जी फिफ्टीन है वो डायरेक्ट उसके ऊपर जाके मूव कर गया हमारा Cell Pointer. इसके अलावा अगर आपकी जो शीट है वर्कशीट उसमें डाटा बहुत ज़्यादा है और आप क्विकली उसको जो है वो अप या डाउन करना चाह रहे हैं, कोई चीज़ सर्च कर रहे हैं, आप उसको क्विकली अप एंड डाउन करना चाहते हैं, तो मैं उस तरह के डाटे की शीट ओपन कर लेता हूँ। ये हमारे पास है, इसमें हमारे पास Vertical फॉर्म में डाटा है। मैं इसके अंदर जो page up and page down keys हैं उनको यूज़ कर सकता हूँ इफेक्टिवली क्विकली नीचे मूव करने के लिए। Page up and page down क्या होता है कि जो हमारा ये स्क्रीन का एरिया नज़र आ रहा है वन स्क्रीन अप या डाउन कर देता है उसको क्विकली। तो मैं आपके सामने इस वक्त जो है वो मेरी शीट के सबसे ऊपर ए वन सेल में हूँ, तो डेफिनेटली यहाँ पे Page Down की रिक्वायरमेंट है। मैं Page Down जैसे ही प्रेस करूंगा आप देखें कि वन स्क्रीन मेरा डाटा जो है वो नीचे मूव करता जा रहा है व्यू मेरा डाटे का। तो मैं अगेन जो है वो Page Down की प्रेस करूंगा, फिर ये नीचे जाता जा रहा है, वन स्क्रीन डाउन हो रहा है इस वक्त, वन स्क्रीन डाउन हो रहा है, Page Down से वन स्क्रीन डाउन हो रहा है। अब मैं Page Up अब मैं Page Up को यूज़ करता हूँ तो मेरा जो है वो वन स्क्रीन अप जाता जा रहा है, sheet view one screen up हो रहा है। जैसे जैसे मैं उसको क्लिक कर रहा हूँ तो मेरा जो है वो शीट व्यू वन स्क्रीन अप जाता जा रहा है। तो ये थी Vertical Movement हमारी शीट की डाटा व्यू करने के लिए। अब मैंने कौन सी कीज़ यूज़ की थी, मैंने यूज़ की थी page up and page down. अब अगर मैं इन्हीं कीज़ को Page Up Page Down को ऑल्ट की के साथ यूज़ करूंगा तो ये मेरा जो व्यू अभी Vertical मुझे सपोर्ट कर रहा था ये Horizontal व्यू में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे मैं आपके सामने रेलिवेंट शीट ओपन करता हूँ, इसके अंदर जो डाटा मेरे पास आ रहा है वो Horizontal व्यू में है। अब मैं ऑल्ट की प्रेस करके Page Down की यूज़ करूंगा तो आप देखते हैं कि ये मेरा जो डाटा व्यू है वो राइट साइड की तरफ मूव कर रहा है और वन स्क्रीन मूव कर रहा है। तो पहले हमने देखा था कि वर्टिकली हमने अपनी शीट व्यू को किस तरह से अप एंड डाउन डायरेक्शन में मूव करना है। अब हम लेफ्ट राइट भी इसको व्यू करना हो तो हम ऑल्ट की के साथ page up and page down की हेल्प ले सकते हैं ताकि हम हॉरिजॉन्टली भी अपनी शीट के डाटे को वन स्क्रीन साइज के हिसाब से व्यू कर सकें। तो ये क्विक मेथड है। अगर आपने कोई चीज़ जो है वो क्विकली रिव्यू करनी है, कोई डाटा आपका बहुत लंबा है और आपने क्विकली किसी एक स्टेप पे जाके एक डाटा स्क्रीन के जो जो उसका पार्ट है स्पेसिफिक उसको व्यू करना है या वहाँ पर कोई काम परफॉर्म करना चाह रहे हैं, तो आपके पास जो कीज़ अवेलेबल हैं शॉर्ट कीज़, उसमें page up and page down है आपकी वर्टिकल व्यू के लिए, डायरेक्शन के लिए, और ऑल्ट के साथ अगर आप सेम कीज यूज़ करेंगे page up and page down तो आपको वो Horizontal व्यू के लिए हेल्प आउट करेंगे। और अगर इन्हीं कीज़ को page up and page down alt की बजाय मैं कंट्रोल के साथ यूज़ करूंगा तो फिर देखें आप कंट्रोल प्रेस करें, Page Up Page Down से क्या हो रहा है, आप with in sheet tabs move कर रहे हैं क्विकली। तो मैंने शीट वन से शीट टू में जाना है तो मैं Page Down के ऊपर क्लिक करूंगा, कंट्रोल मैंने प्रेस करके रखा हुआ है, फिर Page Down पे मैं प्रेस करूंगा तो मेरे पास क्या आ गया, शीट थ्री पे मूव कर गया हूं मैं। तो विद इन शीट्स आपने क्विकली मूव करना है तो आपके पास control plus page up page down की शॉर्ट कीज अवेलेबल हैं। फिर आपके पास Vertical Movement के लिए यहाँ पे साइड पे आए तो आपको स्क्रॉल बार मिलती है। स्क्रॉल बार के थ्रू भी आप वर्टिकली अपनी शीट को व्यू कर सकते हैं। लेकिन इसमें और page up and page down में डिफरेंस क्या है कि page up and page down में आपका कर्सर मूव करता है, लेकिन स्क्रॉल बार में और page up and page down में डिफरेंस क्या है कि page up and page down में आपका कर्सर भी मूव करता है, लेकिन जो आपकी स्क्रॉल बार है उसके अंदर देखें आपका कर्सर Cell Pointer मूव नहीं कर रहा, सेल कर्सर आपका वहीं पे है, लेकिन आपकी शीट जो है वो मूव कर रही है, डाटा व्यू आपका चेंज हो रहा है। और अगर मैं इसको सबसे नीचे भी ले जाऊं तो आप देखें आपका जो नेम बॉक्स है वहां पे सेल रेफरेंस पहला ही आ रहा है। इसका मतलब कि आपका सेल कर्सर जो है वो मूव नहीं कर रहा, लेकिन जब page up and page down हम यूज करते हैं तो आपका सेल कर्सर भी साथ साथ मूव करता है। इसी तरह अगर हम Horizontal व्यू में देखें तो आपके पास यहाँ पे Horizontal Scroll बार आ रही होती है, आप उसको मूव करके अपनी शीट का व्यू चेंज कर सकते हैं। अगर आपने शीट में मूव करना है, डाटा आपने व्यू करना है, तो आप लेफ्ट राइट डायरेक्शन के लिए अपनी Horizontal Scroll बार को भी यूज कर सकते हैं। अदरवाइज आपके पास शॉर्ट की क्या है, ऑल्ट के साथ page up and page down. तो ये हमारे पास Multiple मेथड से जिसके थ्रू हम अपने Cell Pointer को left right up down move कर सकते थे, या विद इन शीट जो हमारा डाटा है उसको हमने डिफरेंट डायरेक्शंस में किस तरह व्यू करना है, ये उसके कुछ मेथड से जो मैंने आपके सामने रखे हैं। सेकंड पॉइंट हमारा है selecting a range of cells. इसमें सबसे पहले हम देखते हैं कि हम एक डिफरेंट Cells को किस तरह से जो है वो सिलेक्शन में लेकर आते हैं। अभी मेरा आप देखें स्क्रीन में मेरा जो Active Cell है वो ए टू है। इट मीन्स कि ये सेल ऑलरेडी मेरी सिलेक्शन में है, लेकिन इसके साथ मैं अपने सेल बी टू को भी शामिल करना चाहता हूं, तो मैं शिफ्ट Arrow Keys के साथ मैं इसको सिलेक्शन में ला सकता हूं। मैं जितने Cells चाहूँ उसको उसको सिलेक्शन में ला सकता हूं। इसके अलावा आप डायरेक्ट अपना यहाँ पे क्लिक करें और माउस को यूज़ करते हुए आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। आपने यहाँ क्लिक करना है और अगेन क्लिक करके इसको ड्रैग कर देना है, तो जितने Cells आप सिलेक्ट करेंगे वो आपकी सिलेक्शन में आ जाएंगे। हम सिलेक्शन क्यों करते हैं? Cells को सिलेक्ट किया जाता है ताकि हम इसके ऊपर डिफरेंट ऑपरेशंस या डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म कर सकें। जैसे हमारा Cells की फॉर्मेटिंग है, इसका कलर चेंज करना है, वो आगे जाके हम नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कशन करेंगे इसके ऊपर। लेकिन अभी जो फॉर द टाइम बीइंग हमारा जो टॉपिक है वो है कि हमने Cells को, स्पेसिफिक Cells को सिलेक्ट कैसे करना है, जिस उन Cells को सिलेक्ट कैसे करना है जिसके ऊपर हम कोई फंक्शन परफॉर्म करना चाह रहे हैं एक्सेल का। ये तो हमने देख लिया कि एक सीक्वेंस के अंदर पहले सेल से हमने स्टार्ट किया और जहां तक दूसरा एंड वाला हमारा सेल है उसके दरमियान पूरी रेंज के अंदर जितने Cells हैं वो हमने सेलेक्ट कर लिए हैं। तो इसको हम कहते हैं सीक्वेंशियल सेल सिलेक्शन। अब नॉन सीक्वेंशियल अगर हमने सिलेक्शन करनी हो, मैं सपोज करता हूं मैंने यहाँ पे जो है वो बी टू सेलेक्ट करना है, उसके बाद मैंने सी फाइव सेलेक्ट करना है, तो आप कंट्रोल की का सहारा लेंगे, कंट्रोल की प्रेस करके रखेंगे और सी फाइव मेरे पास ये है, मैं इस पर क्लिक करूंगा, ये सेल सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद मैंने डी थ्री सेल सेलेक्ट करना है, डी थ्री पे क्लिक करूंगा मैं। उसके बाद मैं कहता हूं मैंने जी टू सेलेक्ट करना है, मैं उस पर क्लिक करूंगा। उसके बाद मैं कहता हूं यहाँ से ये जो चार Cells हैं ये चारों मैंने सेलेक्ट करने हैं, तो मैं यहाँ क्लिक करके पूरी रेंज को सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो ये मेरे पास जो है नॉन सिक्वेंशियल जो है वो सेल सिलेक्शन का ये मेथड है जो कंट्रोल की के साथ है। लेकिन इसके अलावा अगर आपने पूरा सिक्वेंशियल सिलेक्शन करनी है तो मैं पहले सेल से स्टार्ट करूँगा और पूरी रेंज को स्टार्ट कर लूँगा और जो पूरी रेंज में जितने Cells आ रहे हैं वो मेरे सिलेक्शन में आ जाएंगे। तो Selecting a range of cells के अंदर हमने देखा है कि सिक्वेंशियल एंड नॉन सिक्वेंशियल जो है वो हम Cells को किस तरह से सिलेक्शन में ला सकते हैं। इसी तरह हम लोग जो है वो अगर पूरे कॉलम को सिलेक्शन में लाना चाह रहे हैं तो आप सिंपली जो है वो कॉलम बी है, जैसे ही मैं इसके हेड के ऊपर अपने पॉइंटर को लेकर जाऊंगा तो उसकी फॉर्म चेंज हो जाती है। तो जैसी शक्ल उसकी चेंज होगी मैं इस पर क्लिक करूंगा, डाउन एरो की आ जाएगा। मैं इसको क्लिक करूंगा तो मेरा पूरा कॉलम जो है वो उसमें जितने Cells आ रहे हैं वो सिलेक्शन में आ जाएंगे। और अगर मैंने इस सिलेक्शन को Multiple Columns में लेकर जाना हो तो लेफ्ट क्लिक करके रखूंगा और इसको साथ ही ड्रैग कर दूंगा, तो जितना मैं ड्रैग करता जाऊंगा मेरे उतने Columns जो हैं वो सिलेक्शन में आते जाएंगे। इसी तरह हमारे पास रोज का सिनेरियो आता है, किसी एक रो के ऊपर मैं पॉइंटर लेकर जाऊंगा तो एरो डायरेक्शन उसकी जो है वो शो करेगा। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा मेरे पास रो सेलेक्ट हो जाएगी। और अगर मैं इसको लेफ्ट क्लिक करके इसको ड्रैग करता हूँ तो मेरे पास जो है वो Multiple रोज भी सिलेक्शन में आ जाएंगी। और अगर मैं नॉन सिक्वेंशियल Columns या रोज को सिलेक्ट करना चाह रहा हूँ तो उसी तरह कंट्रोल की है, कंट्रोल की मैं प्रेस करके रखूंगा और इनको सिलेक्शन में लेता जाऊंगा। जैसे जैसे क्लिक करता जाऊंगा रोज पे मेरी नॉन सिक्वेंशियल जो है वो रोज़ की सिलेक्शन स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं जितनी रोज़ चाहूँ स्पेसिफिक रोज़ उसको अपनी सिलेक्शन में ऐड कर सकता हूँ। इसी तरह मैं Columns को सिलेक्ट कर सकता हूँ। मैंने कॉलम बी सेलेक्ट करना है, उसके बाद मैं कंट्रोल प्रेस करके रखूँगा। मैं चाहता हूँ मैं जी सेलेक्ट करूँ इसके साथ और के सेलेक्ट करूँ और साथ जे भी सिलेक्ट कर लूँ। इन चार Columns का मैंने कलर चेंज करना है, कोई भी इनको बोल्ड करना है, इनको मैंने डिलीट करना है, कुछ भी करना है, कोई भी मैंने जो है वो इसके ऊपर जो है वो टास्क परफॉर्म करना है, तो मुझे सबसे पहले जो है वो Cells को सिलेक्शन में लेना पड़ता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो ये पॉइंट्स हैं छोटे छोटे। अगर कुछ लोग कहते हैं कि मुझे जो है वो डाटा एंट्री की जो जॉब्स आती हैं इंटरनेट पे या कहीं से भी उनको जो है वो ऑनलाइन काम करना चाहते हैं डाटा एंट्री से रिलेटेड एक्सेल में, तो ये वीडियो और ये तमाम पॉइंट्स जो डाटा एंट्री से रिलेटेड हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है Entering data. जब भी डाटा एंट्री की बात आती है तो हमारे पास दो ऑप्शंस माइंड में आती हैं। सबसे पहली ऑप्शन क्या है कि डायरेक्ट मैं एंट्री कर रहा होता हूँ विद इन सेल। ये सेल को मैंने सेलेक्ट किया है जिस सेल में मैं अपने डाटा एंटर करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं टेक्स्ट टाइप करता हूँ बिज़हीव। आप देखें मैंने डायरेक्ट सेल को सिलेक्ट किया और उसके अंदर एंट्री करना स्टार्ट कर दी है। एंटर किया तो मेरा डाटा एंटर हो गया। दूसरा ऑप्शन क्या है, मैं इससे नीचे वाला सेल सेलेक्ट करता हूँ। आपके पास ये फार्मूला बार है, हमने जो पिछले लेक्चर्स में पढ़ी थी। फार्मूला बार के अंदर मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो मेरे पास यहाँ पे कर्सर अपीयर हो जाएगा। मैं यहाँ पे टाइप करना स्टार्ट करता हूँ बिज़हीव, तो आप देखें जैसे बिज़हीव लिखा है यहाँ पे मैं एंटर करूंगा तो मेरे पास टेक्स्ट एंटर हो जाएगा। तो हमारे पास दो मेथड यूज होते हैं, एक तो डायरेक्ट जो है वो Active Cell के अंदर एंट्री है और through selection of formula bar, formula bar के अंदर जो है वो क्लिक करके कर्सर यूज करके मैं वहां से भी डाटा एंटर करवा सकता हूँ। तो ये दो मेथड हैं हमारे पास डाटा एंट्री के। नॉर्मली हम जो है वो डायरेक्ट सेल के अंदर ही एंट्री कर रहे होते हैं और फार्मूला बार को हम स्पेशल तब यूज़ करते हैं जब नॉर्मली हम फंक्शन राइट डाउन कर रहे होते हैं। लेकिन दोनों तरीकों से जो है वो एक्सेल सेल के अंदर डाटा एंट्री परफॉर्म की जा सकती है। और अगर मैं डायरेक्ट सेल के थ्रू कर रहा हूँ, जैसे यहाँ पे मैं लिखना स्टार्ट करता हूँ माय नेम इज़ अदील, तो आप देखें मुझे फार्मूला बार के अंदर भी वो टेक्स्ट टाइप होता नज़र आ रहा होता है, जो भी चेंज कर रहा होता हूँ, रिफ्लेक्शन वहाँ पे भी हो रही होती है सारी। इसी तरह हमारे पास जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है entering data through copy paste. Copy paste का हमारे पास एक ऑप्शन है जिसके थ्रू हम डाटा एंटर कर सकते हैं। सपोज मेरे पास ए वन में जो डाटा है वो मैं कुछ टाइप करता हूँ यहाँ पे बिज़हीव और एंटर कर देता हूँ। अब इस ए वन में जो मैंने टेक्स्ट टाइप किया हुआ है, इस डाटे को, इस ए सेल के कंटेंट्स को मैंने ए टू में भी लेके आना है। तो मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं बिज़हीव दोबारा जो है वो उसको टाइप करके मेंशन कर दूं यहाँ पे, या सिंपल Copy Paste का मेथड क्या है कि मुझे ज़्यादा एफर्ट नहीं करनी पड़ेगी, मैं इसको कंट्रोल सी करूं और यहाँ पे लाके कंट्रोल वी कर दूं। तो ये Copy Paste का एक मेथड है। तो Copy Paste से भी जो है वो डाटा एंट्री में हमें सपोर्ट मिलती है। मैं इसको बी टू को फिर कंट्रोल सी करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरी रेंज है पूरी, इस पूरी रेंज के अंदर जो है मुझे यही सेम कंटेंट चाहिए, तो मैं कंट्रोल वी करूंगा तो आप देखेंगे कितना डाटा जो है वो एट वंस। लेकिन अगर आप इसको टाइप करना चाहें तो आपको कितना टाइम लग जाएगा इसके ऊपर। तो डाटा एंट्री के अंदर Copy Paste का भी हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल होता है, जिसको इस्तेमाल करते हुए हम अपनी डाटा एंट्री को सपोर्ट कर सकते हैं।
ये तो हमने देखा था कि हमने किसी एक स्पेसिफिक सेल के अंदर जो कंटेंट्स हैं उसको Copy Paste किया है। अब मैं आता हूँ Columns एंड रोज के ऊपर। मैं चाहता हूँ ये जो डी कॉलम है ये पूरा का पूरा मैंने कॉपी करना है। मैं उसको सिलेक्ट करूंगा, कंट्रोल सी प्रेस करूंगा और इसको लेके आना है मैंने एन कॉलम में। एन कॉलम सेलेक्ट करूंगा तो उसके अंदर जाके मैं कंट्रोल वी कर दूंगा कि पूरे कॉलम के अंदर जो जितने Cells हैं उन Cells के अंदर तमाम जो कंटेंट्स अवेलेबल हैं पूरा का पूरा उठा के Copy Paste कर देगा एज इट इज़. इसी तरह हम रोज़ के ऊपर आते हैं। मैं चाहता हूं कि ये जो रो थ्री में जितने Cells के अंदर जितने कंटेंट हैं मेरे, जितने सेल का डाटा है उसको कंट्रोल सी करके कॉपी करूंगा मैं, और मैं इसको लाना चाह रहा हूं रो ट्वेंटी वन के अंदर। मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूंगा इस रो को और कंट्रोल वी कर दूंगा तो मेरे पास उस रो के अंदर जितने सेल कंटेंट्स हैं वो सारे Copy Paste हो जाएंगे जिस रो को सिलेक्ट करके मैंने उसके ऊपर पेस्ट किया है। तो पहले हमने देखा था कि किसी एक स्पेसिफिक सेल के कंटेंट्स को Copy Paste कैसे करते हैं, फिर हमने उसके बाद देखा है कि अगर पूरे कॉलम के जो जो डाटा है उसको हमने Copy Paste किस तरह करना है वो भी देखा हमने। और इसी तरह अगर पूरी रो को हमने जो है वो Copy Paste करना है किसी नई रो के अंदर तो वो भी हमने देखा है। तो ये था हमारे पास data entry through copy paste option. Next जो हमारा पॉइंट है वो है data entry through auto fill option, जो कि बहुत ही पावरफुल टूल है एक्सेल का। इस पॉइंट को अंडरस्टैंड करने के लिए हम डिफरेंट सिनेरियोज को डिस्कस करते हैं। जैसे सबसे पहला सिनेरियो हमारे पास जो नजर आ रहा है वो है नंबर सीरीज। नंबर सीरीज में हम क्या डिस्कस करेंगे, हम देखेंगे कि एक्सेल को हम डिफरेंट पैटर्न्स जो है वो देते हैं और सिंगल क्लिक के ऊपर वो जहां तक हम चाहें एक कॉलम में जितने नंबर्स चाहें हम उससे Auto Fill करवा सकते हैं। मैं एक एग्जांपल आपके सामने रखता हूं। ये मेरे पास जो नंबर सीरीज में है मुख्तलिफ यहाँ पे मैंने सिनेरियोज रखे हुए हैं। ये नंबर्स है, इवन नंबर्स मैंने उठाए हैं, ऑड नंबर्स उठाए हैं, फिर नंबर्स मैंने जो है वो रिवर्स इसको कैलकुलेशन करवाई हुई है नीचे से ऊपर डायरेक्शन में, अपवर्ड डायरेक्शन में, फिर इवन की और ऑड की, इसी तरह। तो इसको मैं री परफॉर्म करता हूं ताकि आप लोगों को पूरी इसकी अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि ये किस तरह एक्सेल का ये फंक्शन जो है Auto Fill का ये परफॉर्म करता है। मैं यहाँ पे एक्सेल को पैटर्न देता हूँ, मैं यहाँ पे वन एंटर करता हूँ और फिर मैं एक्सेल को बताता हूँ कि वन के पास जो है वो टू है। तो ये मैं एक्सेल को बता रहा हूँ कि इनके दरमियान जो है ना वो वन बाई वन इंक्रीज लेना है आपने। तो आप देखें मैं इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ और दोनों को सिलेक्ट करने के बाद जैसे ही मैं ये सेल जो मेरा माउस पॉइंटर है इसको मैं इस ये जो छोटा सा आपको बॉक्स के कॉर्नर पे छोटा सा एक डॉट नज़र आ रहा है इस पे लेके आऊँगा तो इसकी जो शेप है वो चेंज हो जाती है, प्लस साइन में आ जाती है। इसको मैं क्लिक करूँगा, लेफ्ट क्लिक, और इसको मैं नीचे ड्रैग कर दूंगा। आप देखें Auto Fill हो रहा है। तो इस तरह से हमने इसको Auto Fill किया। अब मैं इसको डिलीट करता हूँ और मैं कहता हूँ यहाँ पे मैंने वन एंटर किया और आपने सिंपली इसको यहाँ पे ड्रैग कर दिया। तो जैसे ड्रैग करके मैं छोड़ूंगा नीचे मेरे पास ये एक ऑप्शन आ रही है Auto Fill ऑप्शंस की, आइकॉन नजर आ रहा है मुझे। मैं जैसे इस पे क्लिक करूंगा यहाँ पे मुझे सेकंड ऑप्शन मिल रही है फिल सीरीज की। फिल सीरीज पे आप देखें मैं जैसे ही इसको सिलेक्ट करूंगा उसने क्या किया वन टू थ्री फोर फाइव में कन्वर्ट कर दिया वन को।
तो अगर हमने सपोज करें वन लाख नंबर्स एंटर करने हैं एक कॉलम में, तो आप लोग अगर टाइप करना चाहेंगे उसको तो आपका कितना टाइम लगेगा। लेकिन इसमें जस्ट आप वन प्रेस करके, वन को एंटर करके, ड्रैग करके आप जस्ट एक सिंगल क्लिक करेंगे फिल सीरीज, तो वो ऑटोमेटिकली एक से लेकर वन लाख तक एंट्रीज डाल देगा सीरियल नंबर की। अब मैं इसको पैटर्न दे रहा हूँ कि मुझे जो है ना ये वन टू थ्री फोर फाइव ये नॉर्मल सीरीज नहीं चाहिए, मुझे इवन नंबर्स चाहिए सिर्फ। तो मैं एक्सेल को पैटर्न देने लगा हूँ कि टू से स्टार्ट करना है और उसके बाद जो है वो फोर आ जाएगा। तो मैं इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ और इसको Auto-fill करवा देता हूँ यहाँ से। तो देखें उसने क्या किया, एक्सेल ने सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए उसने फोर के बाद सिक्स दे दिया, मुझे एट दे दिया और टेन दे दिया। तो अगर मैं इसको जो है वो मैनुअली टाइप करने बैठूं तो मुझे कितना टाइम लगेगा, लेकिन ये ऑप्शन देखें कितना कमाल का और कितना पावरफुल ऑप्शन है, कितना टाइम सेव कर रहा है हमारा। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास ऑड है। ऑड नंबर्स जो है वो वन से स्टार्ट होंगे और इसको मैं पैटर्न देने लगा हूँ एक्सेल को कि वन के बाद टू नहीं आएगा, थ्री आएगा। इन दोनों को मैं सिलेक्ट करता हूँ, इसको मैं ड्रैग करूँगा Auto-fill में। देखें उसने थ्री के बाद फाइव ले लिया, फिर सेवन ले लिया और नाइन ले लिया। अब ये मैं Auto-fill कर रहा था ऊपर से नीचे की तरफ। अब मैं नीचे से ऊपर की तरफ Auto-fill करवाना चाहूँ तो मैं सिंपल नंबर्स का यूज़ करता हूँ। मैं हंड्रेड से स्टार्ट करता हूँ और उसके बाद जो है वो प्रीवियस नंबर नाइन्टी नाइन होता है, इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ और मेथड वही है, लेकिन मैं जब ड्रैग करूँगा तो मैं नीचे की बजाय ऊपर को ड्रैग कर दूंगा इसको। तो आप देखें उसने प्रीवियस सीरीज चला दी है। मैंने अपवर्ड जो है वो Auto-fill करवाया उसको हंड्रेड, उसके बाद ninety nine, ninety eight, ninety seven, ninety six. इसी तरह अगर मैं इसी डायरेक्शन में इवन नंबर्स लेना चाह रहा हूँ तो हंड्रेड के बाद मेरे पास जो नंबर आएगा वो नाइन्टी एट है। मैंने इसको पैटर्न दिया, मैंने इसको सिलेक्ट किया, मैंने ड्रैग करवाया अपवर्ड, तो उसने देखें वही पैटर्न के साथ मुझे Auto-fill डाटा करके दे दिया hundred ninety eight, ninety six, ninety four, ninety two। अब मैं और नंबर ले रहा हूँ, और नंबर नाइन्टी नाइन से स्टार्ट होंगे मेरे यहाँ से, उसके बाद मेरे पास नाइन्टी सेवन आएगा। मैंने दोनों का पैटर्न दिया एक्सेल को और मैं ऊपर की तरफ इसको ड्रैग करूंगा तो Auto-fill ने उसी पैटर्न के साथ मुझे और नंबर्स दे दिए हैं अपवर्ड डायरेक्शन में। इसी तरह हम अपने सेकंड सिनेरियो में मूव करते हैं जिसके अंदर मंथ नेम्स हैं। मंथ नेम्स देखें तो यहाँ पे मेरे पास चार Columns हैं। चार Columns में क्या है, सबसे पहला जो है उसमें मैंने कैपिटल वर्ड्स के अंदर कंप्लीट नेम लिखा हुआ है मंथ का। सेकंड कॉलम में मैंने कैपिटल लेटर्स ही यूज़ किए हैं, लेकिन जो मेरे पास मंथ नेम है वो कंप्लीट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मैंने तीन कैरेक्टर्स यूज़ किए हैं उसके। तो दो ही स्टैंडर्ड होते हैं एक्सेल में, या तो तीन कैरेक्टर्स यूज होते हैं पहले मंथ नेम के, या फिर कंप्लीट नेम आता है। यही दो मंथ नेम में जो है वो फॉर्मेट यूज होते हैं। फिर अगला जो कॉलम है उसके अंदर मैंने उसको प्रॉपर फॉर्मेट रखा है, यानी कि पहला वर्ड कैरेक्टर जो है उसका वो कैपिटल है और बाकी सारे स्मॉल में है, लेकिन कंप्लीट नेम मेंशन है। इसी तरह जो फोर्थ कॉलम है, लास्ट कॉलम, उसके अंदर मैंने तीन कैरेक्टर ही यूज़ किए हैं, लेकिन जो सबसे पहला कैरेक्टर है वो कौन सा है, वो कैप कैपिटल में है और बाकी जो दो हैं वो स्मॉल में है। तो ये डिफरेंट फॉर्मेट हैं। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जिस फॉर्मेट में मैं एक्सेल को पैटर्न देता हूँ वो उसी फॉर्मेट के अंदर मुझे Auto-Fill करवा देगा मंथ नेम्स। तो जिस तरह हमने नंबर सीरीज में Auto-Fill ऑप्शन को यूज़ किया, इसी तरह हम मंथ नेम्स के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको ये परफॉर्म करके दिखाता हूँ। यहाँ पे हम जनवरी का पूरा नेम लिखते हैं, जैसे मैं यहीं से Copy Paste कर लेता हूँ टाइम सेव करने के लिए। इसको मैंने एंटर किया है और मैं इसको ड्रैग करना स्टार्ट करूंगा तो आप देखेंगे कि ये Auto-Fill का जो ऑप्शन है कितना पावरफुल है, उसने सारे नाम मेरे जो हैं वो सीक्वेंस में खुद ही टाइप कर दिए हैं। अगर मैं ये तीन कैरेक्टर्स में इसको मेंशन करना चाहता हूँ तो जो फॉर्मेट मैं एक्सेल को दूंगा उसी फॉर्मेट के अंदर ये Auto-Fill करवा देगा मुझे। अब मैं इसको जे को कैपिटल में लिखता हूँ और ए एन जो है उसको स्मॉल फॉन्ट साइज रखता हूँ उसका। तो आप देखें कि इसमें जैसे ही मैं इसको ड्रैग करूँगा तो मेरे पास क्या है, Auto-Fill का ऑप्शन मुझे खुद ही जो है वो मंथ नेम दे रहा है। इसी तरह मेरे पास जो है ये कंप्लीट नेम है इसका प्रॉपर फॉर्मेट के अंदर, तो इसको मैं सेलेक्ट करके जब Auto-Fill ऑप्शन यूज़ करूंगा, ड्रैग करूंगा तो Auto-Fill ऑप्शन किस तरह से मुझे सपोर्ट कर रहा है, कितना क्विकली मैं जो है मंथ नेम्स यूज़ कर सकता हूँ। तो जो लोग फाइनेंस में या किसी तरह की भी सेल रिपोर्टिंग कर रहे होते हैं उनका जो है वो ये मंथ नेम्स एंटर करने से बहुत जो है वो अच्छा खासा वास्ता पड़ता रहता है। तो आप किसी भी मंथ नेम को मेंशन करना चाहें अपने एक्सेल की किसी भी रिपोर्ट या डाटा एंट्री के दौरान, तो आप क्विकली किस तरह से उसको परफॉर्म करवा सकते हैं। ये बहुत पावरफुल टूल है एक्सेल का। और ये नहीं कि मैं इसको वर्टिकली ही मैं इसको Auto-Fill करवा सकता हूँ, मैं यहाँ से आपको हॉरिजॉन्टली भी मेंशन करवा देता हूँ। ये देखें, जैसे ही मैं इसको हॉरिजॉन्टली राइट साइड पे मूव करवाता हूँ तो मेरे पास ये उसी तरह से Auto-Fill जो है वो सेम डायरेक्शन में काम भी करेगा। तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून मुझे सारे मंथ नेम उसने राइट डायरेक्शन में दे दिए हैं। अब मैं थोड़ा सा इसको रिवर्स करता हूँ, मैं इस सारे को डिलीट करता हूँ, जून को रहने देता हूँ, जून को सिलेक्ट करके अब मैं ऑपोजिट डायरेक्शन में लेके आऊँ। अब मैं ऑपोजिट डायरेक्शन में लेके आऊंगा तो आप देखेंगे ये रिवर्स भी मुझे सपोर्ट कर देगा। जून से पहले क्या आता है, मई, मई के बाद अप्रैल, अप्रैल से पहले मार्च, मार्च से पहले फेब, फेब से पहले जैन। तो आपने देखा कैसे कि ये आप फोर डायमेंशन में इसको यूज कर सकते हैं Auto-Fill ऑप्शन को। इसी तरह हमारे पास जो नेक्स्ट सिनेरियो आता है वो है वीक डेज का। वीक डेज में भी आप इसको सेम सिनेरियो में यूज कर सकते हैं, डिफरेंट फॉर्मेट्स हैं, मैं क्विकली आपको करके दिखा देता हूँ। ये सबसे पहला कॉलम है, इसको मैं Auto-Fill यूज करता हूँ। उसने मंथ नेम वीक डेज का जो नेम्स हैं कंप्लीट मुझे दे दिए हैं। ये मैंने शॉर्ट फॉर्म लिखी हुई है उसकी वीक डेज की। इसको मैं ड्रैग करता हूँ तो मुझे सेम फॉर्मेट में जो है उसने वीक डेज के जो नेम्स हैं वो मेंशन कर दिए हैं। इसी तरह मैंने ये प्रॉपर फॉर्म में फॉर्मेट में इसको नेम्स को लिखा हुआ है वीक डेज के, इसको मैं ड्रैग करूंगा तो वो मुझे सेम फॉर्मेट के अंदर इसको Auto-Fill कर देगा एक्सेल। सेम सिनेरियो मैं डेट्स के अंदर भी यूज कर सकता हूँ। ये मेरे पास दो कॉलम्स आ रहे हैं, इसको मैं यूज करता हूँ। सबसे पहला जो है वो फर्स्ट मार्च है। फर्स्ट मार्च से मैं ड्रैग करना शुरू करूंगा तो आप देखें सीक्वेंस में मेरे पास डेट आंसर होना शुरू हो गई है, वन टू थ्री फोर फाइव।
और इसी तरह अगर मैं एक्सेल को कहता हूँ कि ये जो मेरे पास Date enter है इसमें मैंने एक दिन छोड़ के एक दिन बाद की डेट डालनी है, तो मैं फर्स्ट मार्च के बाद यहाँ पे थर्ड मार्च मैनुअली एंटर करूँगा और उसके बाद एक्सेल को पैटर्न दे दूंगा कि एक दिन का गैप रखना है। तो जैसे ही मैं ड्रैग करता हूँ आप देखेंगे कि उसने Auto Fill करवा दिया है। फर्स्ट मार्च, उसके बाद सेकंड स्किप करके थर्ड मार्च दे दिया, थर्ड मार्च स्किप, उसके बाद फोर्थ स्किप करके फिफ्थ डेट दे दी मुझे, फिफ्थ के बाद वो सिक्स स्किप करके उसने सेवन्थ मार्च की मुझे डेट दे दी है। तो एक्सेल को पैटर्न दे के हम उससे किसी भी तरह का Auto Fill करवा सकते हैं। तो डेट्स के अंदर भी हम सिमिलर वे में उसको Auto Fill ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट सिनेरियो जो है वो हमारे पास एक्सप्रेशन है किसी भी तरह का जो एंड पे जिसके नंबर्स आ रहा है तो उसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने सिनेरियो डिफरेंट आपके सामने रखे हैं, मैं इसको रीपरफॉर्म रीपरफॉर्म करता हूँ। जैसे प्रोडक्ट्स के नेम हैं उसमें वन टू थ्री अगर एंड पे आ रहा है कोई नंबर और वो इंक्रीज होता जा रहा है तो हम उसको भी Auto Fill के थ्रू एक जो डाटे को है क्विकली फिल कर सकते हैं अपने कॉलम में। इसी तरह उसको मैंने शॉर्ट फॉर्म में यूज़ कर लिया है। तो डिफरेंट एक्सप्रेशन किसी भी किस्म का टेक्स्ट है और वो उसके एंड पे जो है वो नंबर आ रहा है और नंबर इंक्रीजिंग ट्रेंड में है तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। अब वन के बाद मुझे प्रोडक्ट थ्री चाहिए, मैं इसको ओड उसमें फॉर्मेट में ओड सीक्वेंस में यूज़ करना चाह रहा हूँ तो मैं इसका पैटर्न देके एक्सेल से कुछ भी करवा सकता हूँ यहाँ पे। लेकिन हमने देखना है कि एक्सेल किस ऑप्शन को किस तरह से लेता है, हमें उसको समझाना पड़ता है एक्सेल को। एक्सेल जो है वो बिल्कुल भी खुद से काम नहीं करेगा, हमने उसकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसको फुलफिल करना है तो वो हमारी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करेगा। इसी तरह जो आपके पास क्वार्टर्स हैं, हम क्वार्टर्स के अंदर भी इस टूल के साथ प्ले कर सकते हैं। जैसे पहला कॉलम है उसमें मैंने क्वार्टर वन रखा है, तो जैसे ही मैं इसको ड्रैग करूंगा आप देखेंगे कि एक्सेल खुद ही रिकॉग्नाइज कर रहा है कि क्वार्टर वन के बाद क्वार्टर टू आएगा, फिर क्वार्टर थ्री आएगा, फिर फोर आएगा, फोर के बाद फिर उसने क्वार्टर वन से स्टार्ट कर दिया है। इसी तरह ये शॉर्ट फॉर्म है, शॉर्ट फॉर्म को अगर मैं ड्रैग करता हूँ तो इसी तरह इसके अंदर भी जो है वो मुझे क्वार्टर Auto Fill कर देगा। फिर ये मेरे पास प्रॉपर फॉर्मेट में लिखा है, मैं कहता हूँ एक क्वार्टर छोड़ के मैंने दूसरा जो है वो क्वार्टर नहीं लेना, मैंने क्वार्टर थ्री लेना है। तो आप इस पैटर्न को यूज़ करते हुए इसको भी ड्रैग कर सकते हैं। तो आप देखेंगे एक्सेल ने जो है उसी पैटर्न में क्वार्टर टू और फोर स्किप कर दिया और उसके बाद फिर quarter one three one three one three उसने मुझे दे दिया। तो आप लोगों को अंदाज़ा हो गया होगा कि जो हमारा Auto Fill का ऑप्शन है वो कितना पावरफुल टूल है एक्सेल में। और ये एडवांस लेवल पे जब हम वर्किंग करेंगे, जब हम डाटा के साथ प्ले कर रहे होते हैं, तो ये वहाँ पर भी ये ऑप्शन जो है वो बहुत सपोर्ट कर रही होती है हमें वर्किंग के दौरान। इसी तरह कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम एक्सेल के सेल कंटेंट जब एंटर कर रहे होते हैं तो उसमें भी हमें एक विद इन सेल Auto Fill भी एक्सेल फैसिलिटेट करता है। जैसे मैं यहाँ पे नेम एंटर करता हूँ बिज़हीव, तो आप देखें जैसे ही मैं यहाँ पे बी एंटर करूंगा तो वो मुझे ऑटो सजेशन दे रहा है एक्सेल के बिज़हीव आप एंटर करना चाहते हैं। अगर मैंने मुझे दोबारा बिज़हीव ही चाहिए तो मैं इसको ऐसे ही एंटर कर दूंगा, अगर नहीं चाहिए तो मैं उसको इग्नोर करके अपनी टाइपिंग को कंटिन्यू करूंगा, तो मेरे पास वो टाइप हो जाएगा जो मैं चाह रहा हूँ। तो ये भी एक जो है वो डाटा एंट्री का मेथड है Auto Fill. Auto Fill अभी मैंने जितना ऊपर आपको समझाया वो सारा का सारा जो है वो Auto fill toward right, left, up and down था, लेकिन ये विद इन सेल जो है वो उसमें अगर सेल कंटेंट को Auto-fill करना है तो वो ऑप्शन क्या था वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है उसमें हम ये देखते हैं कि जो हमारा एक स्पेसिफिक एक्सेल का जो सेल है उसके जो कंटेंट्स हैं उसको एडिट कैसे कर सकते हैं, चेंज कैसे कर सकते हैं। तो दो मेथड्स हैं हमारे पास इसके। पहला मेथड ये है कि हम उसके सेल कंटेंट को ही चेंज करते हैं उसके एडिट मोड में जाके, और दूसरा मेथड है कि हम पूरे के पूरे को रिप्लेस करके नया टेक्स्ट एंटर करना शुरू कर देते हैं। मैं आप लोगों को ये एक एग्जाम्पल के साथ अंडरस्टैंड करवाता हूँ। सपोज मैंने एक मंथ नेम एंटर किया, मैंने शॉर्ट फॉर्म उसकी एंटर कर दी जे ए एन, जनवरी मैंने एंटर करना था, मैंने जे ए एन लिख दिया, तो ये एक सेल कंटेंट है मेरे पास जे ए एन। अब मैं चाहता हूँ मैंने ये शॉर्ट नहीं लिखना, मैंने पूरा नेम एंटर करना है, तो पहला मेथड है मैं इसको एडिट मोड में लेके जाऊंगा। अब देखिए मैं इस पर डबल क्लिक करूंगा तो मेरा यहाँ पे टेक्स्ट का कर्सर आ जाएगा J A N U A R Y. आपने देखा कि मैं उसको एडिट मोड में लेके गया हूँ और उसके साथ मैंने जो इजाफा या कमी करनी थी उसको मैंने एडिट कर दिया एग्जिस्टिंग कंटेंट्स को। सेल के मैंने एग्जिस्टिंग कंटेंट्स को एडिट कर दिया, उसमें जो भी मैंने इजाफा करना था, जो चेंज करना था वो मैंने कर दिया। अब मैं एंटर करूंगा तो मेरे पास जनवरी पूरा एंटर हो गया। इसी तरह मैं दूसरी एग्जांपल लेता हूं कि मेरे पास यही एंटर था पहले। अब दूसरा मेथड क्या है कि मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, मैं एडिट मोड में जाने के बजाय मैं दोबारा टाइप करना शुरू कर दूंगा। तो मैं टाइप करके इसके जो सेल कंटेंट्स हैं उनको एडिट कर रहा हूँ, रिप्लेस ही करवा देता हूँ उसको। तो सेल कंटेंट्स को एडिट करने के ये दो मेथड हैं। अगर कोई लंबा टेक्स्ट लिखा है और आप चाहते हैं मैंने इसमें माइनर सा चेंज करना है तो आप एडिट मोड यूज़ करेंगे, और अगर कोई शॉर्ट शॉर्ट सा टेक्स्ट लिखा हुआ है तो आप डायरेक्ट क्या करते हैं उस कर्सर को उसको सेल को Active Cell बना के और साथ ही टाइप कर देते हैं। तो उसमें जो भी आपके लिए उस वक्त सूटेबल होता है आप ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। फिर हम देखते हैं कि हमारा जो किसी भी सेल में के जो कंटेंट्स हैं उसको क्लियर कैसे करना है या डिलीट कैसे कर सकते हैं, हमें ये नहीं चाहिए। उसके दो तीन मेथड्स हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगा हूँ। जैसे ये सेल है हमारा Active Cell जिसमें ये जनवरी एंटर हुआ हुआ है, इस पर मैं पहला मेथड जो है वो राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे आपके पास ऑप्शन मिलती है क्लियर कंटेंट्स। जैसे इसके कंटेंट्स को आप क्लियर पे क्लिक करेंगे तो ये डिलीट हो जाएगा, रिमूव कर देगा उसको। सेल डिलीट नहीं होगा। सेल डिलीट क्या है वो आगे एडवांस लेवल पे हम पढ़ेंगे, लेकिन जो आपका ये जो सेल के अंदर जो टेक्स्ट है, जो डाटा है, जो कंटेंट्स हैं वो डिलीट हो रहे हैं, बस सेल डिलीट नहीं हो रहा। दोनों डिफरेंट चीजें हैं, इसको आपने याद रखना है मेरे इस पॉइंट को। अब मैं इससे नीचे वाला सेल सेलेक्ट करता हूँ, इसके कंटेंट रिमूव करता हूँ सेकंड मेथड से। सेकंड मेथड क्या है कि आपका ये रिबन में होम टैब है, होम टैब के अंदर आप सबसे एंड पे आए तो एडिटिंग का सेक्शन बना आपके पास। इस एडिटिंग सेक्शन के अंदर आपके पास ये क्लियर का एक ऑप्शन नजर आ रहा है, इस पे क्लिक करूंगा तो मेरे पास एक लिस्ट ओपन हो जाएगी। इस लिस्ट में आपको थर्ड ऑप्शन नजर आ रही है क्लियर कंटेंट्स। जैसे ही इस पे मैं क्लिक करूंगा तो आप देखें कि ये नीचे मेरे जो स्पेसिफिक जो Active Cell था जो सिलेक्शन में उसका जो कंटेंट्स हैं वो रिमूव हो गए हैं। इसी तरह आप किसी भी डाटा रेंज को सिलेक्ट करके उसके जो कंटेंट्स हैं या डाटा है उसको क्लियर करवा सकते हैं। जो चीज़ आपकी सिलेक्शन में होगी उसको आप डिलीट करवा सकते हैं। इसी तरह जो हमारे कंटेंट्स हैं सेल के उनको क्लियर करने का थर्ड मेथड भी है जो कि बहुत ही आसान है। आपने जिस जिस सेल के जिन कंटेंट्स को जो आपने डिलीट करना है या रिमूव करना है, क्लियर करना है, उनको आप अपनी सिलेक्शन में लेते हैं, चाहे एक सेल सेलेक्ट कर लें या डिफरेंट रेंज सेलेक्ट कर लें, और सिंपली आपने डिलीट का बटन प्रेस करना है तो आपके पास वो डाटा, वो कंटेंट्स जो है वो रिमूव हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। तो ये तीन मेथड मैंने रखे हैं आपके सामने। एक राइट क्लिक करके आप क्लियर कंटेंट्स का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। एक होम टैब में रिबन में आप एडिटिंग के सेक्शन में जाके क्लियर की कमांड है, वहां से आप मेन्यू से जो क्लियर कंटेंट की ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं, या आप डाटे को सिलेक्ट करके डिलीट का बटन प्रेस करते हुए उस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास जो लास्ट पॉइंट है उसके अंदर दो मजीद ऑप्शन हम डिस्कस करेंगे और वो ऑप्शंस हैं अनडू एंड रीडू। अनडू का मतलब क्या है कि अगर आपने कोई ऐसा काम कर दिया एक्सेल में और बाद में आप कहते हैं नहीं नहीं ये गलत हो गया या ये स्टेप मैंने परफॉर्म नहीं करना था, तो बाकी सॉफ्टवेयर की तरह जो है वो एक्सेल के अंदर भी आपके पास अनडू की कमांड है। अनडू का मतलब कि जो मैंने काम किया उसको रिवर्स कर दो। तो जैसे यहाँ पे मैंने कितने जो Cells हैं उनके टेक्स्ट जो है वो कंटेंट्स को क्लियर किया है, तो ये हो सकता है कि किसी वक्त जो है वो इंसान से गलती से भी डिलीट बटन प्रेस हो जाए और सारे उसके जो है वो सेल कंटेंट्स क्लियर हो जाए। तो आपके पास कंट्रोल जी जो है वो अंडू की शॉर्ट की है, कंट्रोल जी जैसे ही मैं प्रेस करूंगा कीबोर्ड से तो आप देखें कि वो वाला जो टास्क मैंने परफॉर्म किया था वो अनडू हो गया, यानी ऐसे हो गया कि जैसे किया ही नहीं है, तो मेरा डाटा वापस आ गया। अब मैं कंट्रोल जी प्रेस करता जाऊंगा तो मेरे पास जितने जो जो डाटा मैंने डिलीट किया था वो देखें वापस आता जा रहा है। तो ये थी अंडू की कमांड। अब दूसरी जो इससे ऑपोजिट ऑप्शन है वो है रीडू। रीडू मतलब कि जो मैंने किया हुआ था दोबारा कर दो, मैंने वापस लेके जाना है, वो ठीक था, मैंने गलती से अंडू कर दिया। तो एक अंडू की कमांड क्या थी, कंट्रोल जी अंडू की कमांड थी। अब रीडू की कमांड क्या है, कंट्रोल वाई। जैसे मैं कंट्रोल वाई प्रेस करूंगा आप देखें वो जो मैंने किया हुआ था वो अंडू वो रिवर्स होना शुरू हो रहा है। तो ये दो हमारे पास जो है वो ऑप्शंस होती हैं, अनडू एंड रीडू। बहुत ही माइनर से ऑप्शंस हैं लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। चाहे आप डाटा एंट्री लेवल के ऊपर एक्सेल में काम कर रहे हैं, इंटरमीडिएट लेवल पे कर रहे हैं या एडवांस लेवल पे काम कर रहे हैं, ये दो कीज ऐसी हैं इनकी ज़रूरत पड़ती रहती है। तो इस लेक्चर के अंदर हमने जितने भी पॉइंट्स जो हैं उनको टच किया है, ये आपके तीनों लेवल्स को कंसीडर करते हुए, एडवांस लेवल को भी, इंटरमीडिएट लेवल को भी और बेसिक लेवल को भी कंसीडर करते हुए ये सारे के सारे पॉइंट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं ये। और नेक्स्ट हमेशा की तरह जो हमारा लेक्चर होता है उसमें जितने पॉइंट्स डिस्कस किए होते हैं आप लोगों के लिए मैं स्पेशल टाइम लगा के एक उसका एक प्रैक्टिस सेट एरिया डिज़ाइन करता हूँ।
ये एग्जैक्टली जो है वो सपोर्ट कर रहा होता है उस लेक्चर में डिस्कस किए हुए पॉइंट्स को, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एरिया होता है। ये उन लेक्चर्स में जो पॉइंट डिस्कस किए हैं हमने उसके ऊपर आप लोगों की ग्रिप स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है, इसको लाजमी परफॉर्म किया करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ इस प्रैक्टिस सेट का सोल्यूशन बना के वो भी शेयर कर दूंगा। लेकिन हमेशा की तरह मैं यही कहूँगा कि आप लोग पहले सोल्यूशन देखने से पहले अपने एंड पे इसको लाजमी परफॉर्म करें ताकि आप खुद से चीज़ों को लर्न कर सकें। वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने नेटवर्क में शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, आपकी दुआओं के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।